So hi everyone this is Kishore Kumar. आज की क्लास के अंदर हम Time Speed and Distance के अंदर चोर पुलिस वाले कंसेप्ट को देखने वाले हैं, जिसके अंदर 2023 के अंदर मतलब SSC GD के अंदर बहुत सारे सवाल पूछे गए हैं। और आज के इस सिंगल वीडियो के अंदर चोर पुलिस का जितने भी टाइप के सवाल है सभी को कवर कर देंगे। और सबसे पहले उसका बेसिक बताएंगे। और याद रखिए, आज की क्लास के बाद आपका चोर पुलिस में एक भी सवाल नहीं छूटेगा, इतना आप हम पर भरोसा कर सकते हैं, ठीक है। देखिए, इससे पहले मैं आपको बता दूं कि आज की क्लास को स्टार्ट करेंगे हम लोग। आज की क्लास के अंदर हम लोग दो चीजें सीखेंगे। इससे पहले हमको जो Time Speed Distance एक काफी बड़ा चैप्टर है, ठीक है, जिसके अंदर काफी सारी चीजें पढ़ना पड़ता है, आपको भी पता है। तो सबसे पहले हमने आपको ये पढ़ा दिया है कि किलोमीटर प्रति घंटा, मीटर प्रति सेकंड, यानी कि सबसे बेसिक सा जो बात होता है इसके अंदर। उसके बाद मैं, उसके बाद मैंने आपको एवरेज स्पीड पढ़ा दिया। उसके बाद सापेक्ष गति, सापेक्ष गति यानी कि रिलेटिव स्पीड। तो रिलेटिव स्पीड कहने का ये थोड़ा बहुत इसमें भी काम आता है, ठीक है, ट्रेन के ऊपर भी सेम टू काम आता है, चोर पुलिस कंसेप्ट पे भी काम आता है रिलेटिव स्पीड, और वृत्तीय पथ यानी कि Circular Track, तीनों के अंदर काम आता है। तो उम्मीद है कि रिलेटिव स्पीड आप बहुत अच्छे तरीके से जान चुके होंगे। यार ये घिसक रहा क्यों यार, इसको थोड़ी सी लंबा ले लेते हैं क्या। हम्म। तो उम्मीद है कि रिलेटिव स्पीड आप जान चुके हैं। रिलेटिव स्पीड फिर से आज थोड़ी सी बताएंगे, बहुत बड़ा चीज नहीं है रिलेटिव स्पीड। रिलेटिव स्पीड इसी प्रकार से होता है कि मान लेते हैं कोई एक गाड़ी इधर से है, ठीक है, ये, ये एक गाड़ी कोई जा रही है इधर से और एक गाड़ी इधर से आ रही है, जो कुछ भी स्पीड है, मान लेते हैं इसका स्पीड एक्स है और इसका स्पीड वाई है, ठीक है। जब आमने सामने कोई दो गाड़ी आती है तो रिलेटिव स्पीड यानी कि रिलेटिव चाल यानी कि रिलेटिव गति, गति यानी कि सापेक्ष गति जब लेते हैं, जब दोनों आमने सामने आती है तो इसका दोनों का क्या होता है, हम जोड़ कर देते हैं, इसका गति को दोनों जोड़ कर देते हैं। और अगर दोनों सेम डायरेक्शन में भाग रही होती है, एक ही डायरेक्शन एक दूसरे के पीछे भाग रही होती है, ये मान लेते हैं कि एक्स स्पीड से भाग रही है, वाई भाग रही है, तो ये एक्स माइनस वाई कर देते हैं, बस इतनी सी बात है और कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो उम्मीद करें ये दो बातें यहां पर सीख चुके हैं। और आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग चोर पुलिस के पूरा का पूरा वृत्तीय Circular Track के अंदर जो एक दौड़ होता है, मान लेते हैं पूरा बड़ा ट्रैक है, मैदान है, जहां पर उसकी लंबाई कुछ दे देगा और दो आदमी चलेगा, तो किस प्रकार से सारी चीजें क्लियर करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं चोर पुलिस, इसमें क्या कंसेप्ट होता है, कितने सवाल पूछे जाते हैं, किस प्रकार से बनाना होता है, सभी चीजें यहां पर देख लेते हैं। देखिए, मान लेते हैं कि सबसे पहली बात यह है कि चोर पुलिस के अंदर आप ये समझ लीजिए कि मान लेते हैं, मान लीजिए कि अभी तीन बज रहा है, ठीक है, तीन बजे भोरे भोरे कोई ठंडा में एकदम एक चोर है यहां पर जो कि चोरी किया कुछ वस्तु को, ठीक है, और मान लेते हैं चोरी किया है तीन बजे के अंदर, यार ये साठ किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से भाग रहा होता, थोड़ा सा पेशेंस रखिए। इसके बाद तीन बजे इन्होंने चोरी किया भोरे भोरे, क्या हुआ कि पुलिस को पता चला साढ़े तीन बजे, पुलिस को पता चला साढ़े तीन बजे, अगर मान लेते कि पुलिस को पता चल रहा है इस घटना के बारे में साढ़े तीन बजे पता चल रहा है, ठीक है, अब पुलिस को साढ़े तीन बजे पता चला तो कोच को, चोर को ढूंढने के फिराक में, पकड़ने के फिराक में चोर का रफ्तार मान लेते हैं साठ किलोमीटर प्रति घंटा है और पुलिस का रफ्तार अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा है, ठीक है मेरे भाई, अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा रफ्तार देगा, क्योंकि पुलिस क्या करेगा, उसको पुलिस क्या करेगी, चोर को पकड़ना है, ठीक है, तो इसका स्पीड हमेशा ज्यादा होगा। सवाल चोर पुलिस जब भी दे तो आप हमेशा एक चीज नोटिस कीजिएगा कि पुलिस का जो रफ्तार होगा हमेशा ज्यादा होगा और चोर का कम रहता है, ठीक है मेरे भाई।
अब देखिए अगर मैं ये बात करूं, थोड़ा सा बातों को समझने की कोशिश कीजिए। चोर तीन बजे चोरी किया है भोरे भोरे, इसका पता चला है तीन तीस में, यानी कि आधे घंटे के बाद पता चला, आधे घंटे बाद चोर चोरी करके आधा घंटा निकल चुका है। अब तीन तीस बजे पुलिस, तो यहां पर ये क्या है, ये घटना स्थल है, ये कौन सा स्थल है, घटना, यानी कि घटना यहां हुआ, तो यहां से तीन तीस में पुलिस आई है यहां पर, ठीक है, तीन तीस में आई है, जबकि तीन बजे ही चोरी हुआ था, तो तीन बजे ही चोरी हुआ तो तीन तीस तक चोर कहां तक भाग चुका होगा। अगर मैं बात करूं तीन तीस तक चोर कहां तक भाग चुका होगा, तो क्या आप एक चीज समझ पा रहे हैं? कोई दिक्कत वाली बात नहीं, एक चीज समझने की कोशिश कीजिए। चोर का रफ्तार साठ किलोमीटर प्रति घंटा है, यानी कि एक घंटे में चोर साठ किलोमीटर तक जाता है, ठीक है। तो तीन तीस में चोरी, तीन बजे चोरी हुआ, तीन तीस में पुलिस को पता चला, तीन तीस में, तीन तीस बजे जो है वो पुलिस पीछा करना शुरू करती है चोर का, तो तीस मिनट में वो तीस किलोमीटर भाग चुका होगा। अर्थात अगर मैं बात करूं, ये बात समझ में आया होगा आपको, मैं फिर से एक्सप्लेन करता हूं कि तीन बजे अगर चोरी होता है, मान लेते हैं कि तीन बजे चोरी किया और चोर का जो रफ्तार है वो साठ किलोमीटर प्रति घंटा है, यानी कि चोर एक घंटे में साठ किलो, साठ किलोमीटर भाग सकता है, तो पुलिस को पता चला साढ़े तीन बजे, तो आधा घंटा तो वो चल चुका है ना, आधा घंटा चल चुका, तो पुलिस जो है यहां से पुलिस भागना शुरू किया है पुलिस, और यहां पर चोर है, तो साढ़े तीन बजे यहां पर पुलिस है, घटना स्थल में, मेरा घर पे चोरी हुआ तो पुलिस मेरे घर पे आई है, और चोर भाग चुका है आधा घंटा, चोर आधा घंटा भाग चुका तो चोर आधा घंटा मार्केट उर्केट तो निकल गया होगा, तो आधा घंटा में चोर कितना दूर गया होगा, तो वो तीस किलोमीटर गया होगा। ये चीज हमने कहां से पता कर रहा है, ये चीज हम इस चीज से पता कर रहे हैं कि भाई चोर का जो रफ्तार है वो साठ किलोमीटर प्रति घंटा है, एक घंटे में वो साठ किलोमीटर जाता है, तो आधे घंटे में वो तीस किलोमीटर जा चुका होगा, ठीक है। अब बात करते हैं इसमें कितने टाइप से सवाल पूछ सकते हैं आपको। ये देखिए, इसको मैं थोड़ा सा ऊपर कर दूं क्या, चलिए भाई इसको मैं यहां पर रखता हूं ताकि आपको चीज आसानी हो। थोड़ी सी मैं इसको छोटा करता हूं, थोड़ा सा, बहुत ज्यादा नहीं। अब देखिए इसमें कितने तरीके से सवाल पूछता। अब सवाल हमको इस तरीके से पूछ सकता है, पहला सवाल, पहला सकर, सवाल अगर ये पूछना चाहे तो पहला सवाल हमसे ये पूछ लेता है कि भैया बताओ कि चोर, पुलिस जो है चोर को कितने समय के बाद पकड़ेंगे, ठीक है, कितने समय के बाद पकड़ लेगा, यानी कि पहला नंबर ये समय पूछ सकता है, ठीक है, पहला नंबर समय पूछ सकता है। दूसरा नंबर ये पूछ सकता है कि भाई एक बात बताओ कि कितने समय, मतलब कितने समय में एक पूछेगा, फिर पूछेगा कि कितने बजे पकड़ सकता है, ठीक है, कितने बजे। फिर तीसरा नंबर ये पूछेगा कि पुलिस की दूरी बताओ, पुलिस ने कितना दूरी तय की है, ठीक है, पुलिस ने। फिर चोर का भी दूरी बता सकता है, तो चोर का दूरी या पुलिस का दूरी सेम ही होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब ये चीज कहां से निकलेगा, तो देखिए आप बातों को समझने की कोशिश कीजिए। पहला नंबर समय, तो समय निकालना है तो समय बराबर क्या फॉर्मूला होता है, बातों को समझने की कोशिश कीजिए। समय बराबर फॉर्मूला होता है, क्या होता है, दूरी, दूरी बटे चाल होता है, दूरी बटे चाल।
दूरी बटे चाल। अब यहाँ पर भी जो दूरी बटे चाल लेंगे ना, तो चाल यहाँ पर रिलेटिव स्पीड लेना पड़ता है हमें, यानी कि सापेक्ष गति लेना पड़ता है, ठीक है। सापेक्ष गति किस प्रकार से, हमेशा सापेक्ष गति चोर पुलिस के अंदर क्या होता है, सापेक्ष गति लेंगे तो दोनों का जो रफ्तार है वो माइनस ही होगा, क्योंकि चोर जो है वो हमें, पुलिस जो है वो हमेशा पीछे चलेगी किसकी, चोर का, ठीक है मेरे भाई, यानी कि पुलिस हमेशा पीछा पीछा करेगी चोर का, ठीक है। तो रिलेटिव स्पीड क्या होता है, जब दोनों सेम डायरेक्शन में, मान लेते हैं ये चोर भाग रहा है इधर से और यहाँ से पुलिस भाग रही है, तो रिलेटिव स्पीड क्या होगा, इसका माइनस हो जाएगा, ठीक है। दोनों एक ही डायरेक्शन में भाग रहा होता है तो रिलेटिव स्पीड माइनस होता है, तो यहाँ पर माइनस हो जाएगा, यानी कि माइनस चाल को क्या लेंगे, रिलेटिव स्पीड सापेक्ष गति लेते हैं हम लोग, ठीक है। ये बात समझिए, सापेक्ष गति। और दूरी क्या है कि दूरी क्या है, चोर और पुलिस के बीच का गैप क्या है, कितने गैप, कितना गैप। अगर ये 60 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चल रहा है, ये 80 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से, के बीच 30 किलोमीटर का गैप है लोग का, है कि नहीं मेरे भाई, ये गैप है, मतलब इसके बीच का गैप 30 किलोमीटर का है। तो वो अगर एक घंटे में 60 किलोमीटर भाग रहा है, हम भाग रहे हैं 80 किलोमीटर से, तो एक घंटे में कुछ खप मारेंगे, कुछ मतलब काट देंगे, फिर अगला काट देंगे, कुछ समय को घपला करते जाएंगे, उससे ज्यादा चलेंगे ना, वो एक घंटा में 60 किलोमीटर जा रहा होगा, हम पुलिस जो है हम एक घंटा में साठ किलो अस्सी किलोमीटर जाएंगे, तो एक समय ऐसा आएगा कि उससे तो हम हर घंटे 20 किलोमीटर ज्यादा चल रहे हैं, हर घंटे 20 किलोमीटर ज्यादा चलेंगे, तो एक समय ऐसा आएगा जो खरपट से उसको पकड़ लेंगे, ठीक है। तो उसको उतना ना करके इसके डायरेक्ट फॉर्मूला आता है, अगर समय बोलेगा तो दूरी बटे चाल करेंगे, अगर बजे बोलेगा तो बजे कैसे करते हैं उसको समझा देते हैं। अगर दूरी बोलेगा ना, दूरी, दूरी अगर बोलता है दूरी, तो दूरी बराबर क्या फॉर्मूला आता है, दूरी बराबर फॉर्मूला होता है चाल इंटू समय। सबसे बेहतरीन सा फॉर्मूला और कोई बड़ी बात नहीं, बस ये दो ही तीन चीजें इससे पूछते हैं, बाकी की जो भी चीजें पूछे जाएंगे अलग अलग तरीके से ऐसे ही पूछे हैं, तो आप आराम से करके लेके चले जाओगे, ठीक है। अब अगर मुझे समय निकालना है, ठीक है, तो समय समय निकालेंगे तो समय बराबर दूरी, दूरी इसको दोनों के बीच का दूरी कितना है, तीस किलोमीटर है, तो तीस किलोमीटर डाल दिया, ठीक है। उसके बाद अब हमें गति लेना है, गति किसमें, रिलेटिव स्पीड में लेंगे, ठीक है। तो पुलिस का रफ्तार कितना है, पुलिस का रफ्तार है अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा। कहां से पता चल रहा है, सवाल में दिया गया, पुलिस, ये वाला पुलिस है, इसका रफ्तार अस्सी है और चोर का रफ्तार साठ किलोमीटर प्रति घंटा, दोनों एक ही डायरेक्शन में भाग रहा है, तो ये क्या होगा, दोनों माइनस हो जाएगा, तो अस्सी में से साठ जाएगा तो बीस किलोमीटर प्रति घंटा बचेगा, बीस किलोमीटर प्रति घंटा बचेगा, और किलोमीटर से किलोमीटर कट जाएगा, ठीक है। समय निकल जीरो से जीरो, यानी कि तीन बटे दो, यानी तीन बटे दो घंटा, यानी कि वन पॉइंट फाइव डेढ़ घंटे मेरा भाई। अगर तीन से दो को भगा करेंगे तो आपका डेढ़ आ जाएगा, दो एक के दो, अब पॉइंट दो पंचे दस, डेढ़ घंटे। अगर समय पूछेगा कि कितने समय के बाद पुलिस जो है वो चोर को चोर को पकड़ लेगी, तो डेढ़ घंटे के बाद, समय डेढ़ घंटे। अगर आपको टाइम पूछा जाए कि कितने टाइम के बाद, कितने टाइम के बाद, तो खोजना प्रारंभ कितना बजे किया है, तीन तीस में खोजना शुरू किया है, और समय कितना लगा, डेढ़ घंटे, तो कब पकड़ा जाएगा, यानी कि चार पांच बजे पकड़ लेगा, ठीक है, चार पांच बजे पकड़ लेगा। एक दो बात हो गया।
तीसरा बात अगर ये पूछे कि चोर का, मान लेते कि चोर ने कितनी दूरी तय की या घटना स्थल से पुलिस ने कितना दूरी तय किया है, तो घटना स्थल यहाँ पर है, यहाँ पर इसका रफ्तार कितना है? 80 किलोमीटर प्रति घंटा, और तो दूरी बराबर क्या होता है, दूरी बराबर चाल गुना समय, दूरी किसका, पुलिस का दूरी कितना, मतलब रफ्तार चाल क्या है 80 किलोमीटर प्रति घंटा, और दौड़ना कितना है, मतलब 1.5 घंटे दौड़ना है, तो टोटल कितना दौड़ देगा, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस होता है, एक जीरो और एक जीरो, एक घंटा के बाद यानी कि 120 किलोमीटर, ठीक है मेरे भाई, 120 किलोमीटर। और ये भी कितने दो, कितना दौड़ेगा चोर, तो चोर भी 120 किलोमीटर ही दौड़ेगा, ठीक है। उम्मीद है कि बस इसी तरीके से सवाल पूछे जाते हैं और कोई बड़ी बात नहीं है। अब सारे सवाल अब खुद बना पाएंगे। आपके सामने पहला सवाल हम पेश करते हैं, ठीक है, उसके बाद हम वृत्तीय पथ के बारे में चर्चा करेंगे इस वीडियो के अंदर में। देखिए सवाल क्या कहता है, सवाल कहता, ये वही सवाल है, एग्जाम्पल वाला ही सवाल है, ठीक है। सवाल क्या कहता है, तो पहला सवाल को देखते हैं। पहला सवाल क्या कहता है, सवाल कहता है कि एक चोर ने अपनी यात्रा 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से शुरू की, 30 मिनट के बाद पुलिस ने उसी स्थान से आठ, अ, अस्सी किलोमीटर प-, प्रति घंटे की चाल से पीछा करना शुरू किया, तो पुलिस को चोर को पकड़ने में कितना समय लगेगा घंटे में बताना, ठीक है। तो वही सवाल है कि भाई यार चोर जो है वो 60 किलोमीटर प्रति घंटे के रफ्तार से भाग रहा है, ठीक है। सो ये थीप यानी कि ये 60 किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से भाग रहा, इसके बाद 60 किलोमीटर प्रति घंटा से रफ्तार से भाग रहा, तो 30 मिनट के बाद पुलिस को पता चलती है, 30 मिनट के बाद, तो 30 मिनट में वो कितना दूर भाग गया होगा, 30 मिनट में 30 किलोमीटर, यानी कि ये 30 किलोमीटर तक भाग चुका है, ठीक है। अगर ऐसे देखें तो 30 किलोमीटर तक भाग चुका है, आप ऐसे समझिए। तो पुलिस उसी स्थान से, यहां से चोरी किया है चोर, चोर 30 किलोमीटर तक भाग चुका है, यहां से भाग चुका, चोर का रफ्तार यहां पर 60 किलोमीटर है, अब पुलिस का रफ्तार 80 किलोमीटर प्रति घंटा है। वही सवाल है, तो हमें बताना कि समय, समय बराबर दूरी बटे चाल, दूरी कितना है 30 किलोमीटर, तो 30 लिखेंगे। चाल क्या है रिलेटिव स्पीड, 80 में से 60 घट जाएगा तो 20 बचेगा, किलोमीटर से किलोमीटर कट जाएगा, बचेगा 3/2 घंटे, 3/2 घंटे, ये आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा यहाँ पर डी नंबर। वही सवाल है, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं, अगला सवाल और आपकी क्लियरिटी हो जाएगा। ये सवाल को देखिए, सवाल क्या कहता है, एक चोर 3:30 पर, यानी कि 3:30 यहां पर बज रहा, तो हम एक बार लिख देते हैं 3:30 पीएम पर, क्या भाई मेरे पीएम पर, पीएम पर एक कार चुराता है और उसे 80 किलोमीटर की चाल से चलाता है, यानी कि चोर की जो रफ्तार है, रफ्तार मेरा कितना है 80 किलोमीटर, 80 किलोमीटर प्रति घंटा मेरे भाई, 80 किलोमीटर, ठीक है, 80 किलोमीटर है। यदि चो, चोरी का पता 4 पीएम पर चलता है, चोरी का पता 4 पीएम पर चल रहा, 3:30 में चोरी हुआ, मान लेते हैं कि 4 पीएम पर पो-, चोरी का पता चला, तो 4 पीएम हम यहां पर लिख देते हैं, ठीक है, 4 पीएम में चोरी का पता चला और पुलिस भागना शुरू किया, ठीक है, 4 पीएम पर चोरी का पता चला और मालिक दूसरी कार से 90 किलोमीटर प्रति घंटा से पीछा कर रहा है, और ये मालिक है, ये मालिक यानी कि पुलिस मालिक है मानिए, अब पु-, मालिक का रफ्तार है 90 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो क्या पूछ रहा है, कोई पीछा करता है वो चोर कब पकड़े, पकड़े जाएगा, क्या लिखा, पकड़ लेगा, चोर को कब पकड़ लेगा ये चाहिए। तो 3:30 में चोरी हुआ, आधे घंटे के बाद मालिक को पता चला, तो आधा घंटा तो चोर चल चुका है, आधा घंटा चल चुका है, यानी कि चोर 4 बजे यहां पर होगा, आधा घंटा चार चोर यहाँ बजे होगा, चार बजे मालिक यहाँ पर होगा। बातों को समझने की कोशिश कीजिए। तीन तीस में जब चोरी होता है तो आधा घंटा बाद ना मालिक को पता चला, तो आधा घंटा तो भाई चल चुका है चोर। तो चार बजे मालिक यहाँ पर है और चार बजे चोर आगे पहुंच गया। कितना दूर पहुंच गया? एक घंटे में वो अस्सी किलोमीटर की दूरी तय करती है, तो आधे घंटे में वो चालीस किलोमीटर की दूरी तय कर लिया होगा। चालीस किलोमीटर, हमें चालीस किलोमीटर क्यों चाहिए उनके दोनों के बीच की दूरी? हमें दूरी इसलिए चाहिए क्योंकि समय निकला निकालना है। समय बराबर क्या होता है? दूरी बटे चाल। तो अब निकाल देंगे दूरी मेरे पास कितना है। आप बोलेंगे भैया दूरी देखिए यार चालीस किलोमीटर है, तो चालीस किलोमीटर रख देंगे। और दूरी बटे चाल क्या लेना है? रिलेटिव स्पीड। यहाँ पर नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा के पीछे से जा रही इधर, और चोर भाग रही कितना से भाई मेरे? चोर भाग रहा है अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा से, अस्सी किलोमीटर। तो यह नब्बे और रिलेटिव स्पीड क्या है? दोनों साथ में जाएगा तो माइनस हो जाएगा, नब्बे में से अस्सी घटेगा तो बचेगा दस। तो दस किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार है, किलोमीटर से किलोमीटर कट जाएगा, ये कट जाएगा, यानी कि चार घंटे, चार घंटे, चार घंटे, ठीक है, चार घंटे के बाद पकड़ लेगा। तो चोर कब पकड़ पकड़ जाएगा? चार घंटे, ठीक है। समय पूछा गया चार घंटे, तो चार बजे खोजना प्रारंभ करा, चार बजे, तो चार घंटा लगा, तो यानी कि कब पकड़ा जाएगा? चार घंटे में, चार बजे चार जोड़ देंगे, आठ बजे पकड़ा जाएगा पीएम पर, आठ बजे पीएम पर पकड़ा जाएगा, ठीक है मेरे भाई। उम्मीद है कि समझ गए होंगे आप इस सवाल को। अगले सवाल की ओर बात करते हैं। देखिए अगला सवाल, देखिए अगला सवाल कहता है कि एक पुलिसकर्मी को तीन सौ अस्सी मीटर की दूरी पर एक चोर दिखाई देता है। एक पुलिसकर्मी को तीन सौ अस्सी मीटर की दूरी पर चोर दिखाई देता है, यानी कि चोर भैया मेरा यहाँ है और पुलिस यहाँ है और ये यहीं से देख रहा है, इसके बीच की दूरी कितना है? तीन सौ अस्सी मीटर। ये बात कितने आदमी को समझ गया? पहली बार में क्लिक कर जाना चाहिए कि एक पुलिस मतलब एक पुलिसकर्मी, हम पुलिस है, हम यहीं से देख पा रहे हैं, जो एक चोर खड़ा है तीन सौ अस्सी मीटर दूर, मेरे घर के बाहर में थोड़ी सी दूर में तीन सौ अस्सी मीटर दूर में एक चोर खड़ा है। बात इतना समझ गए, ये समझ गया, हमें इसको पकड़ना है भाई, ठीक है। और चोर, चोर जैसे ही चोर के मन में हमेशा चलता है भाई, चोर के मन में पुलिस को जब भी देखेगा तो हम अगर चोरी नहीं, मतलब हमको भाई लगता कि वो हमको ही देख रहा है, हम अगर चोर है तो पुलिस कहीं भी देखेगा ना तो हमको लगेगा कि वो हमको ही देख रहा है, ठीक है। तो भागने लगता है और पुलिसकर्मी उसका पीछा करता है, ठीक है। चोर और पुलिस क्रमशः पच्चीस मीटर प्रति सेकंड और तीस मीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से भाग रहा है, ठीक है। तो चोर कितना भाग रहा है? पच्चीस मीटर, पच्चीस मीटर प्रति सेकंड से। तो चोर की रफ्तार कितना है? पच्चीस मीटर, मीटर प्रति सेकंड से। अब पुलिस का रफ्तार कितना? तीस मीटर प्रति सेकंड है, ठीक है मेरे भाई। अब सवाल क्या है? सवाल है पुलिसकर्मी को चोर को पकड़ने में कितना समय लगेगा। आपको बार बार हम आराम से पढ़ के बता रहे हैं, ठीक है, इतना पढ़ने का जरूरत नहीं होता। तो समय निकालना है, समय बराबर क्या हो जाएगा आपके सामने? समय बराबर हो जाएगा दूरी बटे चाल। दूरी मेरा कितना है? तीन सौ अस्सी मीटर, तो तीन सौ अस्सी मीटर हम यहां पर रख देंगे, ठीक है। चाल हमारा क्या है? चल चाल मेरा रिलेटिव स्पीड लेना है, दोनों एक ही दिशा में भाग रहा है, ये भी इधर भाग रहा है, इधर भी ये है, तो पच्चीस में से तीस, मतलब तीस में से पच्चीस घट जाएगा तो पांच मीटर प्रति सेकंड, मीटर से मीटर कटेगा तो पांच से अगर इसको काटेंगे तो पांच सत्ते पैंतीस, तीन बचेगा।
पांच सत्ते पैंतीस, तीन बचेगा तो तीस हो जाएगा, तो पांच चौक तीस, यानी कि छिहत्तर सेकंड, छिहत्तर सेकंड में पकड़ा जाएगा। कब पकड़ा जाएगा? छिहत्तर सेकंड में पकड़ा जाएगा, जो कि आपका यहाँ पर बी नंबर करेक्ट उत्तर हो जाएगा। आप बोलेंगे भैया ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, उम्मीद करें यहां तक आप समझ पा रहे हैं। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला सवाल क्या कहता है, एक पुलिसकर्मी 600 मीटर की दूरी से किसी चोर को पीछा करना प्रारंभ करता है। 600 किलोमीटर की दूरी, यानी कि पुलिस यहां पर है और चोर यहां पर है, दोनों के बीच की दूरी कितना है? 600 किलोमीटर। क्या माफ कीजिए भाई, 600 मीटर है, ठीक है, 600, 600 मीटर, हम एक बार फिर से देख लेते हैं, 600 मीटर ही है, ठीक है। चोर की देखिए अब दिया है पुलिसकर्मी और चोर की चाल 12 किलोमीटर प्रति घंटा और 10 किलोमीटर प्रति घंटा है, चोर कितने देर में पकड़ा जाएगा? चोर का जो रफ्तार है यहां पर देख लीजिए, चोर का जो रफ्तार है वो कितना है मेरा भाई, चोर, चोर तो सेकंड वाला पहला वाला ये है पुलिस का रफ्तार, पुलिस का रफ्तार है 12 किलोमीटर प्रति घंटा, चोर का रफ्तार 10 किलोमीटर प्रति घंटा। एक बात हमेशा याद रखना है कि जो कम वाला होगा वो चोर का होगा, जो ज्यादा होगा वो पुलिस का होगा, ठीक है। अब देखिए अब हमें समय निकालना है, समय बराबर क्या होता है? दूरी बटे चाल। समय बराबर क्या होता है? दूरी बटे चाल। दूरी क्या है? छह सौ, 600 मीटर। अब यहां पर थोड़ा सा खेल होगा जिसे आपको देखना है। ये क्या है? रिलेटिव स्पीड, यहां पर 2 किलोमीटर प्रति घंटा। अब ये मीटर में है, ये किलोमीटर प्रति घंटा में, सवाल आंसर हमें मीटर मिनट में चाह रहा है, ठीक है। अब एक बात, बात बताइए, मीटर और किलोमीटर प्रति घंटा कभी कट नहीं सकता, कट नहीं सकता, तो किलोमीटर प्रति घंटा को हम मीटर प्रति सेकंड में चेंज करेंगे, ठीक है। और आपको ये बात हमने बता दिया है कि जब भी कोई चीज मीटर प्रति सेकंड में रहता है तो इसे किलोमीटर में जाने के लिए अट्ठारह बटे पांच से गुना करना पड़ता है। और अगर कोई चीज किलोमीटर प्रति घंटा में है और इससे हमें मीटर प्रति सेकंड जाना है, मतलब बड़ा से छोटा यूनिट, तो गुना पांच बटे अठारह करना पड़ता है। तो ये किलोमीटर प्रति घंटा को चेंज कर देंगे हम लोग मीटर प्रति सेकंड में। घंटा को हमको मीटर प्रति सेकंड में बदलना है, और जब किलोमीटर प्रति घंटा से मीटर प्रति सेकंड में बदलेंगे तो हमें पांच बटे अठारह से गुना करना पड़ता है, ठीक है। तो ये अठारह क्या होगा, अठारह मेरा ऊपर चला जाएगा, नीचे से ऊपर चला जाएगा, तो अठारह मेरा ऊपर चल जाएगा, तो अठारह मेरा ऊपर चला गया। ये कैसे जा रहा है आपको मालूम ही है। और ये क्या हो गया, मीटर प्रति सेकंड में ये पूरी चीजें हो गया, ठीक है। तो मीटर से मीटर खत्म हो जाएगा, यहाँ पर दो से ही कट जाएगा, नौ बार में दो नाम अठारह, पांच इसको काटेंगे तो पांच के पांच, पांच दस, ये तो बारह नाम क्या हो जाएगा, बारह नाम एक सौ आठ और एक जीरो, ये क्या हो गया, ये सेकंड हो गया। हमें आंसर किसमें चाहिए, मिनट में चाहिए। जब कोई चीज सेकंड में होता है और उसे मिनट में बदलना है तो बटा साठ करते हैं। क्या करते हैं, साठ से भागा करते हैं, तो इसे साठ से भागा कर देंगे तो ये पूरा का पूरा चीज जो है वो मिनट में बदल जाएगा। जीरो से जीरो कट जाएगा, छह एक के छह, छह अट्ठे अड़तालीस, यानी कि अट्ठारह मिनट में पकड़ा जाएगा। कितना मिनट में, अठारह मिनट में। ये बात कितने आदमी को समझ में आ गया, अठारह मिनट में। एक चीज मैं बता देता हूं, कोई भी चीज अगर कहीं पे आप एक चीज देख लीजिए, यहां पर अगर कोई चीज मीटर प्रति सेकंड में है मेरा भाई, और इसको किलोमीटर प्रति घंटा में लेके जाना है, किलोमीटर प्रति घंटा में, तो इसको गुना अट्ठारह बटे पांच करेंगे, ठीक है। और अगर कोई किलोमीटर प्रति घंटा में चीजें हैं और यहां से अगर हमें मीटर प्रति सेकंड की ओर रवाना होना है तो हम क्या गुना करेंगे, पांच बटे अट्ठारह को गुना करेंगे किसी के साथ। देन दूसरा नंबर देखिए, दूसरा नंबर ये बात कहता है, दूसरा नंबर ये बात कहता कि भैया देखो यार, कोई अगर सेकंड में है, ठीक है, सेकंड में कोई चीजें है मान लेते हैं, और इसको मिनट में तब्दील करना है, इसको अगर हमें चेंज करना है मिनट के अंदर में, मिनट के अंदर में, तो हम क्या करेंगे, इस सेकंड को 60 से डिवाइड कर देंगे तो ये मिनट में बदल जाएगा। इतनी सी बात समझ में आ गया नहीं आ गया? अगर कोई मिनट में है, अगर कोई मिनट में है, मान लेते कि ये मिनट में है, अब मिनट से हमें घंटा में बदलना है, किसमें बदलना है, घंटा में, तो हम क्या करेंगे, मिनट जो है इसको भी हम 60 से भगा कर देते हैं तो ये मेरा घंटा में तब्दील हो जाता है। बट अगला सवाल देख लीजिए, अगला सवाल कहता है कि एक चोर एक पुलिसकर्मी को 500 मीटर की दूरी से देख रहा है, और सभी सवाल ऐसा नहीं कि सवाल पूछा, हर एक सवाल 2023 के अंदर में पूछे गए हैं, जितने भी सवाल आए हैं सब पूछे गए सवाल है, ठीक है। एक चोर एक पुलिसकर्मी 500 मीटर की दूरी से देख रहा है, यानी कि ये 500 मीटर की तो इसकी दूरी है, ठीक है, तो यहां पर पुलिस होगा मेरा भाई और यहां पर चोर, बात इतनी से खत्म। उसके बाद क्या है, देखकर 8 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से भागने लगता है। कौन भागता है भाई, 8 किलोमीटर प्रति घंटा से चोर भागने लगता है, 8 किलोमीटर प्रति घंटा से चोर भागने लगता है, और पुलिसकर्मी ने 11 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से उसका पीछा किया, और पीछा कितना से किया, 11 किलोमीटर प्रति घंटा से। तो चाह रहा क्या चाह रहा, तो उसका पीछा किया तो पकड़े जाने से पहले, अब देखिए पकड़े जाने से पहले, पकड़े जाने से पहले चोर कितनी दूरी तक भागा था, यानी कि चोर की दूरी बताना है कि चोर ने कितना दूरी भागा, ये चीज बताना है, चोर ने कितना दूरी भागा। तो हम आराम से बता देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो मीटर में चाहिए हमको, सभी चीजें मीटर में चाहिए, आराम से बता सकते हैं। अब देखिए हमें यहाँ पर क्या चाहिए कि कितना दूर भागा, तो एक बात इसको थोड़ा सा ऊपर करते हैं ताकि आप चीजें को मैं समझा पाऊं। ये पूरा उड़ गया, ठीक है भाई, कोई दिक्कत नहीं, उड़ने दीजिए, उड़ने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। तो हमें समय निकालना ना पहले, सबसे पहले तो समय निकालेंगे कि समय क्या है, समय बराबर दूरी बटे चाल, दूरी कितना है 500 मीटर, दूरी कितना मेरा 500 मीटर, 500 मीटर, ये दोनों का रिलेटिव स्पीड लेंगे तो 3 किलोमीटर प्रति घंटा होगा, 3 किलोमीटर प्रति घंटा। सवाल का आंसर भी मिनट में, मीटर में चाहिए, मीटर में चाहिए, और यहाँ पर किलोमीटर प्रति घंटा ऊपर मीटर है, तो किलोमीटर प्रति घंटा और मीटर तो रह नहीं सकता, तो इसको मीटर प्रति सेकंड में हम क्या करेंगे, चेंज कर देंगे, ठीक है मेरे भाई। तो चेंज कर देंगे तो क्या करेंगे, थ्री इंटू पांच बटे अठारह से गुना करेंगे तो अठारह मेरा क्या होगा, नीचे से ऊपर चल जाएगा अठारह, और ये चीजें किस में बदल गया, ये मीटर पूरा का पूरा प्रति सेकंड में बदल गया, मीटर से मीटर हट जाएगा मेरा, तीन से ये छह बार में कट जाएगा और पांच से ये कट जाएगा एक बार में एक सौ, यानी कि टोटल कितना हो गया छह सौ सेकंड हो गया, छह सौ सेकंड हो गया, ठीक है, छह सौ सेकंड, छह सौ सेकंड। अब क्या चाहिए हमें, चोर का रफ्तार, चोर ने कितना दूरी तय की है, ठीक है, चोर, चोर ने कितना दूरी तय की है, तो दूरी बराबर क्या होता है, दूरी बराबर होता है चाल गुना समय, चाल गुना क्या होता है, समय होता है। तो चाल मेरा क्या है, चाल मेरा क्या है मेरा भाई, चाल, चोर का चाल कितना, चोर का रफ्तार आठ किलोमीटर प्रति घंटा, तो आठ किलोमीटर प्रति घंटा, किलोमीटर प्रति घंटा, आंसर मीटर प्रति सेकंड में है, तो इसको मीटर प्रति सेकंड में जा, जाना है। अब अब किलोमीटर प्रति घंटा से मीटर प्रति सेकंड में जाएंगे तो इसे क्या करेंगे, पांच बटा अठारह से गुना कर दीजिए, उसके बाद ये जो छह सौ सेकंड है इसे छह सौ सेकंड रहने देते हैं। यहां तक बात आपको समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अब देखिए अब आराम से काट सकते हैं हम, छह से इसको काटेंगे तो एक बार में डबल जीरो छह तिया अठारह, ठीक है। अब क्या आठ पंचे चालीस, आठ पंचे चालीस एक सौ, यानी कि चालीस और डबल जीरो और बटा तीन कर दीजिए आप, ये तीन कर देंगे तो चार से जब इसको डिवाइड करेंगे आप, चार हजार से जब तीन को डिवाइड करेंगे, चार हजार को जब तीन से डिवाइड करेंगे ना आप, तो तीन एकम तीन जाएगा पहले, उसके बाद लगातार दस आएगा तो फिर तीन जाएगा, तो नौ फिर एक, एक जीरो उतरा, फिर ये जीरो यहाँ उतर जाएगा, तीन तिया नौ, तीन जीरो उतर गया, फिर एक बचेगा तो ये जीरो अगला उतर जाएगा, तीन तिया नौ, यानी कि वन थ्री थ्री इतना देख लिए ना, थ्री थ्री मीटर ये वाला आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। मतलब ऑप्शन में एक बार नजर मार लेना है, ठीक है। सवाल जब भी बनाएंगे तो ऑप्शन में जब इतना बड़े नंबर दे दिया जाता है ना तो पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं होता पेपर में। आप अगले का अगला दो तीन अक्षर मिल जा रहा है भगा करने के बाद तो बस उसको मार के हटा दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि समय कम है, ऐसे भी फूल निकालेंगे तो पांच छह सेकंड आपका खराब होगा, ठीक है। अगला देखिए, अगला क्या कहता है कि ये चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है और उसका चल क्या है, और उसको चलने के पांच घंटे के बाद बी उसके पीछे दस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से साइकिल चलाता है। बी प्रारंभ स्थान से कितनी दूरी पर ए से मिलता है, बी प्रारंभ स्थान से कितने दूरी पर मिलेगा, यानी कि क्या निकालना है मेरा भाई, बी कितना दूरी तय किया वो आपको चाहिए, बी ने कितना दूरी तय किया है वो चाहिए। तो यहाँ पर ये किलोमीटर में पूछा है, कोई दिक्कत नहीं, आराम से बता देंगे, ठीक है। ये है भाई साहब, यहाँ पर ये चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रहा है, ठीक है। ए, ए ने पांच घंटा चला, पांच घंटे पूरा चला है इन्होंने, ठीक है। उसके बाद जो है बी को होश आवास आया और बी ने चलना शुरू किया। अब बी ने चलना शुरू किया इसके पांच घंटे के बाद, पांच घंटे के बाद चलना शुरू किया बी, और बी का रफ्तार कितना दे रखा, दस किलोमीटर प्रति घंटा, यही ना है, बी का रफ्तार तो दस ही ना भाई, बी का रफ्तार देखिए यहाँ पर दिया है बीस दस किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से प्रारंभ स्थान, हाँ ठीक है, बी की रफ्तार है दस किलोमीटर प्रति घंटा। अब एक बात बताइए कि ये जो है वो चार किलोमीटर प्रति घंटा से भाग रहा है, उन्होंने टोटल पांच घंटा चला तो कितना दूरी तय कर दिया बताइए, तो बीस किलोमीटर, यानी कि बीस किलोमीटर चल गया है, बीस किलोमीटर, बीस किलोमीटर जाने के बाद जो है भैया वो बी को होश आया कि बेटा इसका पीछा करते हैं, बीस किलोमीटर जाने के बाद तो हमें सबसे पहले दूरी समय निकाल लेते हैं, समय, तो समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे चाल, तो दूरी कितना है मेरा बीस किलोमीटर प्रति घंटा, बीस किलोमीटर, बीस, और चाल समय बराबर क्या होता है, दूरी, दूरी हो गया, चाल क्या है, रिलेटिव स्पीड लेंगे, यहां पर चार और दस, चार और दस, चार और दस के बीच में कितने का अंतर, छह, ये क्या है किलोमीटर में है और ये किलोमीटर प्रति घंटा में है, तो कोई दिक्कत नहीं, ये इससे कट जाएगा, यानी कि क्या हो जाएगा दस बटा तीन हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, यानी कि दस बटा तीन हो जाएगा यहाँ पर घंटा, दस बटा तीन घंटा। हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए कि भाई साहब आप ये बताओ बी प्रारंभ स्थान से कितनी दूरी पर ए से मिलेगा, बी यहां से स्टार्ट करा, बी तो यहां से स्टार्ट करा, तो बी का रफ्तार क्या है दस किलोमीटर प्रति घंटा, एक घंटे में दस किलोमीटर जाता है, तो बी ने इसको पकड़ा है दस बटे तीन किलोमीटर प्रति घंटा, दस बटे तीन घंटा में, यानी कि बी कितना दूर चला है, तो दूरी बराबर क्या होता है, आपको हो, होना चाहिए कि दूरी बराबर जो होता है, दूरी बराबर होता है चाल गुना समय, चाल गुना समय। तो देखिए दूरी, तो देखिए दूरी क्या है, दूरी माफ कीजिए चाल कितना है किसका, बी, बी का चाल है दस किलोमीटर प्रति घंटा, तो दस रख दिए, ठीक है, दस किलोमीटर प्रति घंटा, और इंटू कितना दूर चला है दस बटे तीन घंटे, तो घंटे से घंटे मेरा कैंसिल हो जाएगा और दस दहम एक सौ बटा तीन हो जाएगा, एक सौ बटा तीन हो जाएगा, यानी कि थ्री पॉइंट थ्री, तैतीस पॉइंट थ्री थ्री ये आंसर आपको होता है। परसेंटेज में भी कई बार आपको करा चुके हैं, एक सौ बटे तीन को three three point three three kilometre होगा, ठीक है। उम्मीद है कि ये सवाल आप समझ गए होंगे। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं और उम्मीद है कि इस सवाल को आप बना के लेके चले जाएंगे, फिर भी इस सवाल को बताते हैं। देखिए एक चोर 12 मीटर प्रति सेकंड की चाल से दौड़ना शुरू करता है और 10 सेकंड दौड़ने के बाद पुलिस उस पुलिसकर्मी उसी दिशा में 14.5 मीटर प्रति सेकंड की चाल से चोर को पकड़ने के लिए दौड़ना शुरू करता है और करता है। पुलिसकर्मी द्वारा चोर को पकड़ने में कितना समय लगेगा, ठीक है, कितना समय लगेगा ये हमें बताना है। चलिए आराम से बता देंगे। सबसे पहली बात क्या है कि ये चोर निकला, चोर 12 मीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से जा रहा है, 12 मीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से भाग रहा है और इन्होंने 10 सेकंड तक भाग दिया है, 10 सेकंड तक भाग दिया। एक बात बताइए कि चोर एक सेकंड में 12 मीटर जाता है, एक सेकंड में 12 मीटर, तो इन्होंने कितना भागा, 10 सेकंड तक भाग दिया, तो टोटल कितना भाग दिया, बारह दस एक सौ बीस, यानी कि 120 मीटर भाग दिया है, 120 मीटर, 120 मीटर इन्होंने भाग दिया, ठीक है मेरे भाई। 100 मीटर भागने के बाद चोर मेरा यहाँ पर पहुँच गया है। चोर का रफ्तार जो है वो 12 मीटर प्रति सेकंड है और पुलिस का जो रफ्तार है, पुलिस अब यहाँ से उसको होश आया और वो चौदह पॉइंट फाइव मीटर मतलब मीटर प्रति सेकंड से इसको चलना पीछा करना शुरू किया। कितने समय में पकड़ लेगा, समय चाहिए, समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे चाल। दूरी कितना है, 120 मीटर, 120 मीटर, और चाल क्या लेना है, रिलेटिव स्पीड। ये 12 मीटर प्रति सेकंड से जा रहा है, ये 14 मीटर प्रति सेकंड से, दोनों को माइनस कर देंगे तो 2.5 मीटर प्रति सेकंड। कोई दिक्कत यहाँ तक, मीटर से मीटर कट जाएगा, दोनों मीटर में था, मीटर प्रति सेकंड, कोई दिक्कत नहीं। इस पॉइंट को हटाएँगे तो ऊपर एक जीरो बैठ जाएगा, कोई दिक्कत है। अब बोलेंगे भैया काट दीजिए, देखिए पांच से पांच बार में काट देंगे और पांच से इसको दो बार में हम काट सकते हैं। पांच से इसको काटेंगे तो पांच दूने दस और पांच चौका बीस, चौबीस दूने कितना हो जाएगा, अड़तालीस सेकंड। अड़तालीस सेकंड आपका करेक्ट उत्तर बन जाएगा जो कि डी नंबर है में है। यहाँ तक आपको दिक्कत कोई दुविधा नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। देखिए अगला सवाल आपके लिए होमवर्क रहेगा, सेम टू सेम सवाल, उसका कॉपी पेस्ट है और इस सवाल का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अगर नहीं बता पाते हैं तो इसका मतलब आप में दिक्कत है, आप जरूर बताएँगे। ये मीटर में आंसर चाहिए, कोई बड़ी बात नहीं है, अब आराम से बनाएँगे, कोई दिक्कत नहीं। क्या पूछ रहा है, चोर को पकड़ने के लिए पुलिसकर्मी कितने मीटर दौड़ेगा, पुलिस ने कितना दूरी तय किया है वो बताना है। पहले समय निकाल लेंगे, समय जो भी आएगा उसको पुलिस का जो मीटर प्रति सेकंड है उसको गुना कर देंगे, जो भी समय आएगा सिंपल उसको पुलिस का जो रफ्तार है उससे गुना कर देंगे तो इसका आंसर निकल जाएगा, ठीक है। इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताएँगे। इस सवाल का भी आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। देखिए सवाल क्या कहता है कि 225 मीटर की दूरी पर एक पुलिसकर्मी एक चोर को देखकर भागने का भागने लगा, ठीक है। तुरंत ही पुलिसकर्मी ने चोर का पीछा करना शुरू किया। यदि चोर पुलिसकर्मी 9 किलोमीटर प्रति घंटा और 10 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से भागता है तो 4.2 मिनट के बाद उनके बीच का अंतर ज्ञात कीजिए। 4.2 मिनट के बाद उनके बीच का अंतर क्या होगा ये हमको बताना है। तो ये एक नया टाइप से है, मतलब उसी के अंदर से पूछा जाता है। तो इसका बेस्ट अप्रोच क्या है हमें, हम आपको बताते हैं। देखिए दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या है, 225 मीटर, 225 मीटर का डिस्टेंस है, मतलब दूरी, ठीक है। चोर और पुलिसकर्मी का जो रफ्तार है 9 किलोमीटर प्रति घंटा, ये चोर का रफ्तार है, 9 किलोमीटर प्रति घंटा चोर का रफ्तार है मेरे भाई, और पुलिस का जो रफ्तार है वो 10 किलोमीटर प्रति घंटा है।
अब सवाल ये पूछ रहा है कि यार बताओ 4.2 मिनट के बाद उनके बीच का दूरी कितना होगा? 4.2 मिनट के बाद बीच का दूरी कितना होगा? तो दोनों में अगर रिलेटिव स्पीड लगाएंगे तो एक घंटा होता है, एक घंटा, एक घंटा किलोमीटर प्रति घंटा, वन किलोमीटर प्रति घंटा है कि, अरे भाई कैसा लिख रहा है, वन किलोमीटर प्रति घंटा। अगर अभी आप फिलहाल देखेंगे, इसको छोड़ दीजिए, ये नौ किलोमीटर प्रति घंटा से रफ्तार से भाग रहा है, ये दस किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से भाग रहा है, तो दोनों के बीच एक किलोमीटर प्रति घंटा का अंतर है। एक किलोमीटर प्रति घंटा का मतलब क्या है कि वो एक किलोमीटर, एक घंटे में एक किलोमीटर भाग सकता है, एक किलोमीटर भाग सकता है, एक किलोमीटर भाग सकता है एक घंटे में। मतलब इसमें आपको समय निकालने का जरूरत नहीं है, ठीक है। जो चीजें मैं आपको बता रहा हूँ समझा, समझने की कोशिश कीजिए। वो एक घंटे में एक किलोमीटर भाग रहा है, ठीक है, एक घंटे में एक किलोमीटर भाग रहा है वो। अब हमें मिनट में पूछा कि 4.2 मिनट में कितना देर भागेगा, तो आप एक बात बताइए, इसको अगर मिनट में बदले तो एक घंटा बराबर कितना होता है, 60 मिनट। तो 60 मिनट, तो 60 मिनट में ये कितना दूर भागेगा, एक हजार मीटर, एक हजार मीटर भाग देगा। ये मिनट है, 60 मिनट में इतना। हमें 4.2 मिनट में वो कितना दूर, उनके बीच का अंतर कितना है, 60 मिनट में उनके बीच का अंतर 1000 मीटर है, ठीक है। तो अगर मैं एक मिनट का निकालूं, एक मिनट का, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर 1000 मतलब मीटर बटे 60 हो जाएगा, ठीक है। तो मुझे कितना चाहिए, 4.2 का चाहिए। तो अगर मैं 4.2 मीटर का निकालूं तो क्या करना पड़ेगा यहाँ पर, एक हजार, एक हजार मीटर मतलब एक हजार बटे साठ इंटू फोर पॉइंट टू करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा? अब बोलेंगे बिल्कुल, देखिए जीरो से जीरो कट जाएगा, छह सात क्या हो जाएगा, बयालीस हो जाएगा, छह सात बयालीस, जीरो पॉइंट सात हो जाएगा, जीरो पॉइंट सात हो जाएगा, छह सत्ते बयालीस, इसको गुना कर दीजिए तो कितना हो जाएगा, सात सौ हो जाएगा, सात सौ हो जाएगा। तो एक संख्या पॉइंट यानी कि ये कितना हो गया, सत्तर, यानी कि ये सत्तर मीटर, सत्तर मीटर, सत्तर मीटर, ठीक है, सत्तर मीटर। तो आप देखिए यहाँ पर टोटल इन दोनों के बीच का दूरी कितना है, 255 मीटर, ठीक है, 255 मीटर। लेकिन चार मिनट के बाद का दूरी कितना, सत्तर, तो चार मिनट के बाद की दूरी जो है वो सत्तर मिनट है, तो इसमें से टोटल ये सिक्सटी मिनट का डिस्टेंस है ये टोटल, ठीक है। तो 4.2 इसमें माइनस कर देंगे आप, सिर्फ कुछ नहीं करना, जो भी आएगा उसको 70 को यहाँ से माइनस कर देंगे, तो यहाँ पर 5 हो गया, 12 में, और यहाँ पर 12, 12 में 7 जाएगा तो 5 1, 155 मीटर आपका करेक्ट उत्तर बन जाएगा, 155 मीटर यहाँ पर आपका ये आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी नंबर। आप एक चीज तो ये कर सकते थे, ये कर सकते थे, ठीक है, एक चीज आप ऐसे निकाल सकते हैं। दूसरा इसको निकालने का और एक तरीका है जो इतना ना करके आप सीधा काम को कर सकते थे, कैसे उसको समझते हैं। देखिए अगर मैं इसको निकाल लूं, इसको निकालूं, ठीक है, तो इसको निकालने का और एक तरीका है, कैसे निकालते हैं भाई उसको समझते हैं। देखिए उस दोनों के बीच का देखिए तो कि दूरी कितना है, मतलब दोनों का रफ्तार कितना है, 9 किलोमीटर प्रति घंटा, उसको 10 किलोमीटर प्रति घंटा। जब भी आपको ये बोले कि 4.2 मिनट के बाद उसका रफ्तार बताओ कितना होगा, मतलब बीच की दूरी 10 मिनट के बाद कितना होगा, 6 मिनट के बाद कितना होगा, 5 मिनट के बाद कितना होगा, और वो चीज किसमें दिया जाए, अगर मीटर वीटर में दिया जाए तो बहुत अच्छा बात है, ठीक है। तो हम ये देखेंगे कि दोनों के बीच का रफ्तार कितना का अंतर है, तो 1 किलोमीटर प्रति घंटा, एक, एक किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है, एक किलोमीटर, एक किलोमीटर में है, इसको मीटर प्रति सेकंड में आप चेंज कर देंगे, मीटर प्रति सेकंड में चेंज कर देंगे तो पांच बटे अठारह से गुना करना पड़ेगा, हो गया। अब कितने मिनट का दूरी का चाहिए तो 4.2 तो 4.2 मिनट। देखिए अब ये मिनट में आया है, 4.2 मिनट में है, तो मिनट को अगर सेकंड में बदलना है, सेकंड में क्यों निकालना है, क्योंकि मिनट प्रति मिनट नहीं आएगा, मीटर प्रति सेकंड होता है, मीटर प्रति सेकंड होता है, तो हमको मीटर में लाना है, तो ये क्या है, मिनट में है, इसको मिनट को सेकंड में बदल देंगे तो यहाँ से आप कुछ नहीं 60 से सिर्फ गुना कर देंगे। मिनट को अगर सेकंड में बदलना होता है तो क्या करते हैं, 60 से गुना करते हैं। दो मिनट बराबर कितना सेकंड, तो दो मिनट बराबर दो मिनट गुना साठ बराबर 120 सेकंड होता है कि नहीं होता, तो 4.2 बराबर कितना सेकंड, 60 से गुना कर देंगे। अगर मैं काटूं तो देखिए कैसे काटेंगे भाई, छह या अठारह काट देते हैं और छह से कितना बार में जाएगा, छह मतलब छह से काट देते हैं दस बार में। अगर इस पॉइंट को हटा दे, मैं इस पॉइंट को हटा के नीचे दस ले आएंगे तो इस दस से दस कट जाएगा। आप बोलेंगे भैया ठीक है भाई कोई दिक्कत नहीं, इस तीन से अगर इसको काट देंगे तो तीन एक के तीन और तीन चौके बारह, तो चौदह पंचे कितना होगा, डायरेक्ट सत्तर हो गया, सत्तर मीटर। तो इस दोनों के बीच का जो गैप था दो सौ दो सौ पच, जो, आपका पच्चीस मीटर, उसमें से सिर्फ आपको सत्तर घटा देना, आपका आंसर आ जाएगा। दो सौ पच्चीस में से अगर सत्तर घटा देंगे तो ये पाँच, यहाँ पर पाँच एक, एक सौ पचपन मीटर। ठीक है मेरे भाई, क्वेश्चन प्रैक्टिस मारेंगे आपको सारी चीज बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। ये स-, ये कंसेप्ट आपको समझ में आया कि नहीं है? दोनों के बीच का हम गैप को देखें कि गैप कितना है, एक किलोमीटर प्रति घंटा। एक किलोमीटर प्रति घंटा हमको आंसर, एक किलोमीटर प्रति घंटा की गैप है, यानी कि एक घंटा में वो एक किलोमीटर दौड़ सकता है या चल सकता है, जो भी मानिए, एक घंटा में उसके दो बीच के अंतर एक किलोमीटर है। तो हमें ये बताना कि 4.2 के अंदर कितना होगा, तो ये एक मिनट का आ गया कि नहीं आ गया, एक मिनट इसको मीटर प्रति सेकंड में चेंज कर दिए, हो गया ये एक मिनट का बात, तो हमें 4.2 का चाहिए तो इसी में गुना करेंगे, ये मिनट में था इसको सेकंड में बदल दिए। एक चीज तो ये था, और दूसरा चीज आपको ये चीज बताए, इस चीज से भी आप निकाल सकते हैं कि इस दोनों के बीच का एक घंटे में एक किलोमीटर, तो 60 मिनट, हमको मिनट में आंसर चाहिए तो 60 मिनट में 1000 मीटर, तो एक मिनट में एक हजार बटे साठ, हमें चाहिए 4.2, तो इतना बटे इतना इंटू इतना, हाँ या ना भाई, तो इतना कर देंगे तो हमारा जो 70 आएगा जो भी आएगा और उनके बीच का जो भी डिस्टेंस रहा होगा उससे सिर्फ माइनस कर देंगे, हमारा आंसर आके सामने खड़ा हो जाएगा। ठीक है, अगले सवाल की ओर बात, बात करते हैं। देखिए अगला सवाल क्या कहता है मेरे भाई, अगला सवाल जो भी है इस सवाल को आप आराम से बना सकते हैं। एक पुलिस अधिकारी, एक इस सवाल का होमवर्क रहा, इस सवाल का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ठीक है, आप आराम से बनाएंगे। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल क्या कहता है भाई, इसमें कितना दूर, मतलब देखिए पुलिस अधिकारी को चोर को पकड़ने के लिए कितना दूर दौड़ना पड़ेगा, यानी कि पुलिस की दूरी बताना है। तो सबसे पहले आप समय निकाल लेंगे, समय जो भी आएगा वो पुलिस का रफ्तार से गुना कर देंगे तो आपको मीटर में आ जाएगा। समय को किलोमीटर प्रति घंटा में होगा, उसको मीटर प्रति सेकंड में आप चेंज करके जो भी समय आएगा उससे गुना कर देंगे, आपका आंसर आपके सामने हाजिर हो जाएगा। ठीक है, प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा, अगर नहीं बनता है तो वो भी कमेंट में बता दीजिएगा, मैं टेलीग्राम में सॉल्व करके आपको बता दूंगा, क्योंकि प्रीवियस ईयर सवाल है तो इंपॉर्टेंट बनेगा। ठीक है, अगला देखिए, मोहन और सोहन एक ही स्थान से क्रमशः 8 किलोमीटर प्रति घंटा और 9 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से चलता है। यदि मोहन और सोहन एक ही दिशा में जा रहे हैं और 4.5 के बाद मोहन और सोहन के बीच का दूरी क्या है। अब एक बात बताइए, अगर आठ किलोमीटर प्रति घंटा, नौ किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है, एक जा रहा है आठ किलोमीटर प्रति घंटा से, एक जा रहा है नौ किलोमीटर प्रति घंटा से। यदि मोहन और सोहन एक ही दिशा में जा रहा है, दोनों एक ही दिशा में जा रहा है, तो एक किलोमीटर प्रति घंटा में वो कितना जा रहा है, मतलब साठ मिनट में हजार मीटर जा रहा है। तो बताना कि 4.5 घंटे के बाद मोहन और सोहन के बीच का दूरी क्या है, दूरी किलोमीटर में चाहिए, किलोमीटर में चाहिए तो आप ऐसे निकाल सकते हैं कि एक किलोमीटर है, एक किलोमीटर को किलोमीटर प्रति घंटा में चाहिए तो कोई दिक्कत नहीं, तो 4.5 से डायरेक्ट गुना कर देंगे तो कितना हो जाएगा, 4.5 ही हो जाएगा, मतलब एक घंटे के बीच का अंतर कितना हो जाएगा, 4.5, यानी कि एक घंटे में एक किलोमीटर का अंतर, एक घंटे में एक किलोमीटर का अंतर, तो चार पॉइंट पाँच, फोर पॉइंट पाँच घंटे में कितने का अंतर, 4.5 किलोमीटर का अंतर। ये बात समझ में आ गया कि नहीं आ गया? एक घंटे में दोनों का बीच कितना है, एक घंटा, तो एक घंटा में एक घंटे का अंतर, तो 4.5 घंटे में कितने का अंतर, 4. अब हम बात करते हैं देखिए वृत्ताकार पथ, ये क्या होता है, कैसी होता है, चीजों को समझ लेते हैं। देखिए इसमें क्या होता है कि एक मतलब कोई भी ट्रैक दे देगा या वृत्ताकार दे देगा या वर्गाकार कुछ भी देगा, तो आपको डरने वाली बात नहीं है, बहुत आसान सी चीजें हैं, ठीक है। आपको इस प्रकार से दिया जाता है कि एक वृत्ताकार है, ठीक है, यहाँ पर दो आदमी बैठा हुआ है, एक ए एक बी बैठा हुआ है। इस पूरे वृत्ताकार की लंबाई कुछ दे देगा, मान लेते कि इस वृत्ताकार की कुछ भी लंबाई है, अगर मान लेते कि इसकी लंबाई इक्कीस सौ है, ठीक है, इक्कीस सौ है, और ए की जो रफ्तार है, ए का जो रफ्तार है उसका, ए का रफ्तार है तीन मीटर प्रति सेकंड, ठीक है, इक्कीस सौ मीटर लंबाई है, और बी का जो रफ्तार है वो चार मीटर प्रति सेकंड लंबाई है। अब आपको ये चीज पूछा जाता है कभी भी, पहला नंबर ये पूछेगा कि अगर ए और बी दोनों विपरीत दिशा में जा रहा है तो पहली बार कब मिलेंगे, पहली बार साथ में कब मिलेंगे, ठीक है, साथ में मिलेंगे कब, पहली बार कब मिलेंगे, पहला ये सवाल है, पहला ये सवाल है कि पहली बार वो कब मिलेंगे। दूसरा हमें ये पूछता है ये अगर वो विपरीत दिशा में जाता है, ठीक है, विपरीत, अगर वो विपरीत दिशा में जा रहा है, ये जा रहा है इधर से और बी जा रहा है इधर से, तो वो पहली बार यहाँ मिलेगा कि यहाँ मिलेगा कि कब मिलेगा वो बताना है, कितने सेकंड के बाद मिलेगा, ये चीजें पहली बार कब मिलेंगे, ठीक है। दूसरा नंबर ये पूछता है कि अगर वो समान दिशा में जा रहा है, समान दिशा में, तो पहली बार कब मिलेंगे, ठीक है, समान दिशा में जा रहा है तो पहली बार के कब मिलेंगे। अगर ए भी इधर से जा रहा है और बी भी इधर से जा रहा है और सेम चीजें हैं तो वो कब मिलेंगे, ठीक है। दूसरा बात, तीसरा बात हमसे ये पूछा जा सकता है कि वो इस ट्रैक के अंदर में कितने बार मिलेंगे, यहां पर एक बार मिलेंगे, फिर घूम के आके एक बार यहां भी मिल सकता है, मतलब कितने बार मिलेंगे ये पूछा जाता है, ठीक है। तो सबसे बड़ी बात आपको समय पूछा जाएगा कि कितने समय के बाद मिलेंगे, तो समय बराबर क्या चीजें होता है, समय बराबर होता है दूरी बटे चाल। इस चीज को पूरा संसार जान रहा है अभी, दूरी बटे चाल, ठीक है। तो दूरी क्या है, इस ट्रैक का जितना भी पूरा टोटल दूरी होगा उसको लिख देना है, तो 2100 मीटर है तो 2100 मीटर, ठीक है। अब चाल जो लेंगे वो रिलेटिव स्पीड लेंगे, यानी कि सापेक्ष गति, यहां पर भी सापेक्ष गति लेना है, ठीक है। सापेक्ष गति क्या कहता है कि अगर दोनों चीज समान दिशा में जा रहा है, ये बी भी इधर जा रहा है, ये भी इधर जा रहा है, तो दोनों की स्पीड को घटा देंगे, तो घटा देंगे मतलब दोनों की स्पीड को घटा देंगे तो समान दिशा में जा रहा है। अगर दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है, ए इधर जा रहा है, बी इधर जा रहा है, तो दोनों की क्या करेंगे, स्पीड को जोड़ देना है। दोनों की स्पीड को जोड़ देंगे तो चार तीन सात हो जाएगा। तो अगर विपरीत दिशा में, जैसे पहला बार विपरीत बोला है तो दोनों को जोड़ देंगे, विपरीत बोलेगा तो सापे रिलेटिव स्पीड क्या करना, जोड़ देना, तो चार तीन साठ मीटर प्रति सेकंड हो जाएगा, साठ मीटर प्रति सेकंड, मीटर से मीटर कर देगा, यानी कि तीन सौ सेकंड के बाद वो मिलेंगे, ठीक है। ये विपरीत। अगर समान दिशा की बात कर दिया जाए, समान दिशा दूसरा नंबर, तो इक्कीस सौ मीटर की दूरी है तो हमें समय बराबर दूरी बटे चाल, इक्कीस सौ मीटर की दूरी और समान दिशा में जा रहा, तो ये चार की रफ्तार से जा रहा है, ये तीन की रफ्तार से, दोनों इसी दिशा से आ रहा, तो कब मिलेंगे भाई, चार में से तीन चल जाएगा तो एक मीटर प्रति सेकंड बच रहा है, एक मीटर, तो अब एक में यानी कि इक्कीस सौ सेकंड में ही मिलने वाला है, ठीक है। दूसरा नंबर। तीसरा नंबर आपको पूछेगा कि वो कितने बार मिलेंगे, ठीक है, कितने बार मिलेंगे, तो कितने बार मिलेंगे तो सबसे आसान तरीका होता है कितना बार मिलेगा, तो अगर वो ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है, ऑपोजिट में, ठीक है, विपरीत दिशा में जा रहा है, तो कुछ मत कीजिए, जो इसका जो इसका स्पीड है ना, विपरीत दिशा में जा, जाएगा तो स्पीड को क्या करना, जोड़ देना, तो चार प्लस तीन यानी कि वो सात बार मिलेगा, ठीक है। और अगर वो समान दिशा में जा रहा, समान में, तो चार में से तीन घटा देंगे यानी कि एक बार मिलेगा, बस इतनी सी बात है। अगर विपरीत दिशा में जा रहा, आपको ये पूछेगा कितने बार मिलेंगे, तो सात बार मिल जाएंगे, चार तीन सात। और अगर आपको ये पूछा जाए कि तुम ये बताओ कि वापस वो शुरुआती बिंदु पर कब मिलेंगे, शुरुआती बिंदु पर कब मिलेंगे, तो शुरुआती बिंदु में निकालने के लिए एक चीजें काम आता है, कुछ इस प्रकार से देख लीजिए। शुरुआती बिंदु पर जब आपको बोलेगा कि शुरुआती बिंदु पर कब मिलेगा, ठीक है, शुरुआती बिंदु पर बोलेगा तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि समय निकालना है। समय बराबर क्या होता है, समय बराबर होता है दूरी बटे चाल। तो दूरी बटे चाल जो करेंगे वही चीज है, दूरी बटे चाल, लेकिन इसमें अलग अलग से करेंगे। टाइम ए यानी कि पहले ए का निकालेंगे, ठीक है, ए तो टोटल दूरी अगर इक्कीस सौ है और इसका रफ्तार कितना है मेरे भाई, जैसे यहाँ पर रफ्तार आपको मान लेते हैं कि तीन है तो तीन हो जाएगा। इसका जो से, जैसे रिजल्ट आया, जैसे तीन सत्ता इक्कीस, तो यहाँ पर कितना सात सौ हो गया। और दूसरा वाला का मान लेते हैं कि इक्कीस सौ टोटल दूरी है और इसको ये दूरी कितना में तय करेगा, ये मान लेते हैं कि तीन से कर रहा है, ठीक है, तीन मान लेते हैं कि सात किलोमीटर प्रति, सात मीटर प्रति सेकंड है, तो इसको काटेंगे तो तीन सौ मान लेते हैं अभी अभी, ठीक है, तीन सौ आएगा और इसका सात सौ आएगा। तो पहली बिंदु पर जब मिलेगा तो पहले हमें ये अलग अलग से दोनों का टाइम को निकाल लेंगे कि ये कितना मिनट में वहां पर पहुंच जाएगा और ये कितना मिनट में पहुंच जाएगा, और दोनों का एलसीएम ले लेना है, सात सौ और तीन सौ का एलसीएम इक्कीस सौ, यानी कि इक्कीस सौ सेकंड के बाद वो मिलेगा, ठीक है भाई। ये तीन ही चीज मेजर है जो पूछे गए हैं, ठीक है। आ लीजिए देख लीजिए, पहला सवाल क्या है, ये सवाल क्या है भाई, ये सवाल यहाँ कैसे घुस गया, पीछे आ गया क्या। अब ये देखिए, जैसे पहला सवाल है, पहला सवाल क्या है कि सत्ताईस सौ मीटर की एक वृत्ताकार दौड़ में P और Q बिंदु A के विपरीत दिशा में, ये सत्ताईस सौ मतलब इस वृत्ताकार पथ की जो लंबाई है आपकी वो 2700 मीटर दे रखा है, ठीक है। यहाँ पर एक बिंदु है ए और यहाँ से दो कोई व्यक्ति खड़ा है पी और क्यू, ठीक है, पी और क्यू, और जिसकी रफ्तार पी का रफ्तार आपका 33 किलोमीटर प्रति घंटा और यू पी का रफ्तार जो है वो कितना है भाई, 23 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार है, और आपका क्यू का जो रफ्तार है वो हम एक बार लिख देते हैं ताकि आप चीजें आसान हो, इतना किलोमीटर उनचास किलोमीटर प्रति घंटा है, ठीक है। तो हमसे पूछ रहे हैं वो कितने समय के बाद पहली बार मिलेंगे, और वृत्ताकार में बिंदु एक विपरीत दिशा में जा रहा है, ठीक है, विपरीत यानी कि पी अगर भैया इधर से जा रहा है तो क्यू मेरा इधर से जा रहा है, तो पहली बार कब मिलेंगे, पहली बार जब भी कब मिलेगा तो समय निकालना है, तो समय बराबर क्या होता है, समय बराबर हो जाता है आपका दूरी बटे चाल, समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे चाल। लेकिन याद रखेंगे चाल हम लेंगे रिलेटिव स्पीड यानी कि सापेक्ष गति को लेना है, तो दूरी मेरा कितना है 2700 है, तो 2700 रखिए। अब विपरीत दिशा में जा रहा है 2700 मीटर, विपरीत दिशा में जा रहा क्या दोनों क्या होगा जुड़ जाएगा, तो 23 और उनपचास को अगर जोड़ दिया जाए तो कितना हो जाएगा, नौ तीन बारह के दो हाथ में एक, चार दो चार दो छह, कितना है भाई, छह दो चार दो छह और एक सात, यानी कि बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा, यानी कि बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। अब यहाँ पर सेम खेल का इस्तेमाल पर भी सेम खेल हो रहा है कि भाई देखिए सत्ताईस सौ मीटर है ये किलोमीटर प्रति घंटा में, तो किलोमीटर प्रति घंटा को क्या करेंगे हम मीटर प्रति सेकंड में बदल देंगे, तो बहत्तर इंटू पांच बटे अठारह करना पड़ता है, सबको मालूम है पांच बटे अठारह, तो अठारह मेरा ऊपर चला जाएगा और ये चीज किसमें बदल जाएगा, मीटर प्रति सेकंड में बदल जाएगा।
अब यहाँ हो गया।
सेकंड से मीटर से मीटर से मीटर से मीटर कट गया, अठारह के अठारह, अठारह चौके बहत्तर कट गया, ठीक है, कट गया। अब देखिए चार सेकंड में इसको काटूं या पांच से काट दें, देखिए पांच से इसको काटेंगे तो पांच पचे पच्चीस, दो बचेगा पांच चौके बीस, ये जीरो, ठीक है। चार से इसको काटेंगे तो देखिए चार एकम चार कट गया, चार एकम चार, एक बचेगा तो चौदह हो जाएगा, चार तिया बारह होगा, चार तिया बारह, दो बचेगा चार सौ पंचे बीस, यानी कि एक सौ पैंतीस सेकंड के बाद इसको पकड़ लेगा, एक सौ पैंतीस सेकंड में वो एक दूसरे के बाद मिल जाएगा, तो एक सौ पैंतीस यानी कि सी नंबर करेक्ट उत्तर हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद करें ये सवाल आप सवाल क्या है कि दो कार दोपहर बारह बजे एक ही समय पर 3.6 किलोमीटर के साथ के एक वृत्ताकार पथ पर चक्कर लगाना, चक्कर लगाना शुरू करती है, वे समान बिंदु से वे समान बिंदु से शुरू करती है तथा समान दिशा में चलती है।
अगला समझ गए होंगे।
इसकी गति बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा और नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा कार है, तो कारें किस समय पर मिलेंगी, कारें किस समय पर मिलेंगी। देखिए सवाल ये कहना चाह रहा है कि ये मेरा बारह बजे दो गो कार है, बारह बजे इसको चलना शुरू करता है, ठीक है। कार ए और कार बी, इस पूरे ट्रैक की जो लंबाई है वो 3.6 किलोमीटर है, ठीक है। दो कार है, एगो का कार को जो रफ्तार है वो बहत्तर किलोमीटर, मान लेते हैं कि एगो का रफ्तार है बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, इतना लिखने का जरूरत तो है ही नहीं इसे। और दूसरा कार का रफ्तार है दोनों नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा, दोनों कह रहा है कि एक ही दिशा में जा रहा है, तो दोनों दिशा में तो क्या निकला समय, समय बराबर दूरी बटे चाल, तो दूरी कितना है six point three kilometre, three point six kilometre sorry, ठीक है। उसके बाद इसको क्या करना है, रिलेटिव स्पीड लेना है, तो बहत्तर किलोमीटर, बहत्तर में से नब्बे घटा देंगे तो नब्बे कितना बचेगा भाई, इससे इसको घटा देंगे तो क्या बचना चाहिए आपको, क्या लगता है? अट्ठारह बचेगा, तो अट्ठारह बचेगा, तो अट्ठारह किलोमीटर प्रति घंटा आगे आ गया कि नहीं आ गया? आ गया। अब किलोमीटर से किलोमीटर कट गया, अट्ठारह दूनी छत्तीस यानी कि zero point two hour, zero point two hour, zero point two hour, तो आवर में तो देखिए बारह, उसके बाद हर चीज मिनट में दिया गया, तो जीरो पॉइंट टू आवर को क्या करेंगे हम मिनट में बदल देते हैं, तो जीरो पॉइंट टू इंटू साठ कर देंगे तो साठ दुगने एक सौ बीस मिनट हो जाएगा। एक संख्या बाद पॉइंट है यहाँ पर जीरो लग जाएगा, ये मिनट, यानी कि बारह मिनट के बाद वो एक दूसरे से मिलेंगे। तो बारह बजे चलना शुरू किया है तो कितने मिनट के बाद, बारह मिनट के, यानी कि बारह बारह बजे वो लोग एक साथ मिलेंगे। तो बारह बारह बजे कहां पर है, ये डी नंबर आपका करेक्ट उत्तर होगा। यहां पर आप चीजें देख पा रहे होंगे। ये सवाल कितने आदमी को समझ में आ गया कि नहीं आ गया वो बताइए। सबसे पहला बात ये था कि बारह बजे कोई चार कार, जो दो कार है वो बारह बजे चलना शुरू किया है, ठीक है। एगो का रफ्तार है बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, दो को और दूसरा कार का रफ्तार है तीन सौ कितना है, नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। अब पूरा ट्रैक का जो लंबाई है वो थ्री पॉइंट सिक्स किलोमीटर है। तो बारह बजे चलना शुरू किया तो पहली बार कब मिलेंगे भाई, तो हमें समय निकालना। तो समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे चाल, दूरी कितना है थ्री पॉइंट सिक्स किलोमीटर। अब चाल तो हमें रिलेटिव स्पीड लेना है, तो नब्बे में से बहत्तर घटाएंगे तो अठारह बचेगा, अठारह दूनी छत्तीस यानी कि zero point two hour, zero point two hour है। तो जीरो पॉइंट टू आवर को अगर मैं मिनट में बदल देता हूँ, जीरो पॉइंट टू आवर में कैसे लूँ, तो उसको मिनट में बदल देते हैं। जीरो पॉइंट टू इंटू सिक्सटी, घंटे को अगर मिनट में बदलना है तो गुना साठ करना पड़ेगा, तो जीरो पॉइंट टू इंटू सिक्सटी साठ दूनी एक सौ बीस, लेकिन एक संख्या के आगे पॉइंट लगा हुआ तो एक संख्या के आगे पॉइंट लगेगा तो बारह हो जाएगा। बारह यानी कि बारह मिनट के बाद वो पहली बार मिलेंगे एक दूसरे के साथ। तो बारह बजे चलना शुरू किया, या तो बारह मिनट देता है या तो बारह मिनट के बाद यानी कि बारह बजे चलना शुरू किया तो बारह बारह बजे मिलेंगे, ठीक है। उम्मीद करें चीजें आप समझ पाए होंगे। अगले सवाल आपके सामने, ठीक है। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल क्या कहता है कि 650 मीटर की एक वृत्ताकार दौड़ में ए और बी एक ही बिंदु से एक ही समय में क्रमशः 90 किलोमीटर प्रति घंटा और बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा चाल से दौड़ना शुरू करते हुए एक दिशा में दौड़ रहे हैं। कितने समय के बाद वो ट्रैक पर पहली बार मिलेंगे? जो भी समय आएगा वो किलोमीटर प्रति घंटा में आना है, उसको मीटर प्रति सेकंड में आप चेंज करेंगे, आपका आंसर आपके सामने हाजिर हो जाएगा। इस सवाल का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। उम्मीद कर रहे हैं सबसे कि आप लोग बता देंगे, ठीक है। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल क्या कहता है कि बारह सौ मीटर की एक गोलाकार दौड़ में ए और बी एक ही बिंदु से एक ही समय पर क्रमशः सत्ताईस किलोमीटर प्रति घंटा और पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा की गति से गति करते हैं। जब ये समान दिशा में दौड़ते हैं तो ट्रैक पर पहली बार कब मिलेंगे? जब भी मिलेगा भाई आपको बताना ही है। इस सवाल का आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। अगर सवाल नहीं बनता है तो आप जरूर बताएंगे, लेकिन जितना भी कंसेप्ट आपको कराएं उसके अंदर से ये सवाल आपसे बन जाना चाहिए, ठीक है। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल क्या कहता है मेरे भाई, अगला सवाल ये है, और सवाल क्या कह रहा, सवाल कह रहा है कि एक ही बिंदु से शुरू होने वाली पांच हजार मीटर की एक वृत्ताकार दौड़ में दो प्रतियोगी दो प्रतियोगी ए और बी की चाल क्रमशः छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा और चौवन किलोमीटर प्रति घंटा है। यदि वे विपरीत दिशा में विपरीत दिशा में और समान दिशा में दौड़ते हैं तो दोनों स्थिति में ट्रैक पर उनके पहली मिलने की समय के बीच का अंतर। अगर देखिए इस सवाल में क्या पूछा कि एक ट्रैक दे दिया गया है जिसकी मतलब इसमें 5000 मीटर इस ट्रैक की टोटल लंबाई है, ठीक है, 5000 मीटर टोटल ट्रैक की लंबाई कितनी है, 5000 मीटर। हमें दोनों की अंतर बताना है कि अगर वो विपरीत दिशा में जा रहा है तो वो कितना समय में मिल रहा है, कितने समय के बाद, और वो अगर दोनों सात दिशा में मिल रहा है तो वो कितने समय के बाद मिल रहा है, और जितने भी समय के बाद मिल रहा है विपरीत और साथ दोनों का अंतर बताइए कि कितना है, ठीक है, वो बता देंगे। तो देखिए अगर समान दिशा में मिलेगा, सेम अगर मैं बात करूं, सेम मतलब समान दिशा, ठीक है, समान दिशा, तो समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे चाल। दूरी मेरा कितना है 5000 मीटर, 5000 मीटर और 5000 मीटर, और चाल क्या है भाई, चाल देखिए ये 36 किलोमीटर प्रति घंटा, ये चौवन किलोमीटर प्रति घंटा, तो दोनों के बीच का अंतर मेरे सामने कितना है, समान दिशा में चलेगा तो दोनों का अंतर, तो चौवन में से अगर 36 मेरा घट जाएगा तो 14 में 6 गया तो कितना बचता 8, और 4 में 1 गया तो 18, यानी कि 18 किलोमीटर प्रति घंटा होगा, किलोमीटर प्रति घंटा, जबकि ऊपर मेरा मीटर प्रति सेकंड में बदलना है तो पांच बटे अठारह से गुना करना पड़ेगा, तो ये अठारह मेरा ऊपर चढ़ जाएगा, तो अठारह को ऊपर चढ़ा दीजिए, अठारह से अठारह कट जाएगा, पांच से कट जाएगा, एक, एक जीरो दो जीरो तीन जीरो, यानी कि एक हजार सेकंड आ गया मेरे भाई, एक हजार सेकंड। तो समान दिशा में चला तो एक हजार सेकंड, ठीक है। अब विपरीत दिशा में अगर चलेगा, विपरीत दिशा में चलेगा तो क्या होगा, मीटर तो पांच हजार मीटर ही रहने वाला है, कोई दिक्कत, दूरी और क्या होगा, दोनों का जो रिलेटिव स्पीड है वो जुड़ जाएगा, यानी कि छत्तीस और चौवन अगर जोड़ दिया जाए, छत्तीस और चौवन तो छह चार दस के शून्य हाथ में एक, पांच तीन आठ एक नौ, यानी कि नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा, नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा। अब प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में बदलना है क्योंकि ऊपर मीटर है तो इसको पांच बटे अठारह से गुना करना पड़ेगा, तो अठारह मेरा ऊपर चल जाएगा, ठीक है मेरे भाई, तो अठारह पंचे नब्बे होगा, अठारह, अठारह पंचे नब्बे, माफ कीजिए, अठारह पंचे नब्बे ये काट देगा पांच बार में, पांच से अगर इसको काटेंगे तो पांच एक पांच, एक जीरो दो जीरो तीन जीरो, पांच से फिर इसको काटेंगे तो पांच दूने दस डबल जीरो, यानी कि दो सौ सेकंड। इसको लगे हैं दो सौ सेकंड, इसको लगे हजार सेकंड, दोनों के बीच का कितना अंतर है तो हजार में से दो सौ घट जाएगा तो आठ सौ आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। ये था सवाल का आंसर, ठीक है। कंसेप्ट को केवल आपको बिल्ड करना है, उसके बाद क्वेश्चन पर आपको प्रैक्टिस करना है, सारी चीजें मैं कराऊंगा, आप चिंता मत कीजिए। देखिए अगला सवाल आपके सामने, अगला सवाल, मोहन 1500 मीटर की परिधि वाले एक वृत्ताकार ट्रैक पर चलता है, यदि मोहन की चाल पचहत्तर मिनट, पचहत्तर मिनट प्रति, पचहत्तर मीटर प्रति मिनट है और मोहन द्वारा ट्रैक को एक चक्कर में पूरा करने में कितना समय लगेगा। अब यही सवाल है कि भाई यार एक बात बताओ, इस ट्रैक की लंबाई जो है वो 1500 मीटर है, ठीक है, और मोहन की जो रफ्तार है वो दे रखा है कितना देगा, पचहत्तर मीटर प्रति मिनट है, ठीक है, मीटर। अब समय बराबर क्या होता है, समय बराबर दूरी बटे चाल, एक एक आदमी है तो कोई दिक्कत है, पंद्रह दूरी कितना है, दूरी कितना है मेरा भाई 1500 मीटर, तो 1500 मीटर, चाल कितना है, समय बराबर दूरी बटे चाल, चाल एक व्यक्ति का है तो एक व्यक्ति का रख देंगे। इसमें आप ये मत बोलिए कि भैया यार रिलेटिव स्पीड, रिलेटिव स्पीड दो व्यक्ति में निकालते हैं, समय बराबर दूरी बटे चाल, जाहिर सा फॉर्मूला होता है वही निकालना है कि इतने के दूरी है और एक से एक मीटर प्रति सेकंड, एक मिनट में वो पचहत्तर मीटर भागता है तो पंद्रह सौ मीटर तक जाने में तो कितना समय लगेगा, तो समय बराबर दूरी बटे चाल, दूरी इतना इतना, ये मीटर से मीटर कट गया, पांच से अगर काट दें भाई, किससे काटते हैं, पंद्रह पचे पचहत्तर, पंद्रह से काटेंगे तो एक बार में, पंद्रह से इसको पांच, पांच से काटेंगे तो बीस बार में, यानी कि बीस मिनट। ये क्या आ गया भाई, हो जाएगा। यहाँ भाई सेकंड नहीं होगा, यहाँ पर मीटर होगा, मतलब मी, मी, मीटर प्रति मिनट में दिया गया है, तो मीटर मीटर कट जाएगा, मिनट बजेगा, बीस मिनट में क्या होगा, उस दूरी को तय कर लेगा, ठीक है। तो यहाँ पर बीस मिनट आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद करें समझ गए। अगला सवाल आपके सामने, रमेश और नरेश दो आदमी है जो एक ही बिंदु से नौ सौ बीस मीटर लंबे एक वृत्ताकार पथ पर एक समान दिशा में, समान दिशा में चालीस मीटर प्रति सेकंड और चौसठ मीटर प्रति सेकंड, ठीक है, इस तरह से दौड़ आरंभ करते हैं। आरंभ से, आरंभ से कितने समय के बाद वो पहली बार पथ में स्थान पर मिलेंगे, मतलब पहली बार कब मिलना है इसे, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है भाई, ठीक है। तो उम्मीद कर रहे हैं आज की क्लास आप समझ पाएंगे। आज की क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।